आज जो है, आज है CNG pump का उद्घाटन, तो जाना तो पड़ेगा। और सुबह अभी अभिषेक का फ़ोन भी आया था कि आ जाओ, तैयारी पूरी हो गई। और टाइम उसने जो कार्ड में टाइम है वो है बारह बजे का, और पाँच मिनट बाकी हैं। अभी हम घर से नहीं निकले हैं, लगभग साढ़े बारह बजे तक पहुंच जाएंगे और उम्मीद करते हैं उसके बाद ही होगा जो भी कार्यक्रम होगा। तो अभी हम पहुँचते हैं, पहले मिलते हैं अभिषेक से, फिर पहुँचते हैं सीधे।
तो यहाँ पर कुछ ही देर में अब CNG pump का उद्घाटन होने वाला है। आप देख सकते हैं तैयारियाँ पूरी हो चुकी हैं और लोग भी काफ़ी यहाँ पर इकट्ठे हो गए हैं। तो सजावट <laughs> काफ़ी अच्छा सजाया गया। अभी मैं आपको पूरा पंप घूम के दिखाऊंगा कहाँ पे कैसा है। और पहले से काफ़ी ज़्यादा इसे डेवलप भी कर दिया गया। पहले आपने देखा होगा ये कितना मतलब बिल्कुल भी व्यवस्थित नहीं था, अब बहुत ही अच्छा हो गया है।
बहकी सभी जुबां है, हम हैं हजारों में, अब की कमी जरा है, हर चीज खास है, अब है जो है वो समा है, तुम रह सकी तो रबा है, अब है जो है।
तो यहाँ पर जो फर्स्ट गाड़ी में CNG फिल हो रही है वो है एच आर पचपन की। तो <laughs> ये काफ़ी लकी कस्टमर हैं जो जिनको नए CNG pump पे फर्स्ट टाइम पे फिल कराने का मौका मिला। तो देखते हैं अभी किस तरह का प्रेशर दे रही है ये CNG pump, और जो भी प्रेशर हो लगभग मेरा मानना है टू हंड्रेड तो होना ही चाहिए और ये हमेशा के लिए मेंटेन भी रहना चाहिए। और भी काफ़ी चीज़ें हैं, अगर इस पंप पे मेंटेन रही तो काफ़ी बेहतर रहेगा। एक बहुत अच्छी बात है कि फर्रुखाबाद में CNG pump आ गया है, तो ये भी खुशी की बात है। और मुझे भी इस CNG pump से काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा। रीज़न क्या है कि मेरी जो गाड़ी है पर डे हंड्रेड किलोमीटर चलती है, तो लगभग पर डे का पेट्रोल से चलना मतलब पाँच सौ से ज़्यादा का खर्चा, और अगर वो CNG में कन्वर्ट हो जाएगी तो काफ़ी ज़्यादा बचत हो जाएगी। बस उम्मीद यही है कि ज़्यादा लंबी लाइन में ना लगना पड़े। <laughs> तो यही है, चीज़ों को मेंटेन रखा जाए तो काफ़ी अच्छा रहेगा। मैं तो यही है कि फर्रुखाबाद में आ गया है तो काफ़ी अच्छा काम हुआ है। काफ़ी लंबी समय से इंतज़ार हो रहा था। आप काफ़ी कमेंट भी आ रहे थे पिछला जब मैंने वीडियो अपलोड किया था यहाँ का, तो कि कब खुल रहा है कब क्या है। तो चलिए अब अंततः काफ़ी लंबे समय के बाद हो ही गया। तो ये सेकंड कार है जिसमें CNG फिल हो रहा है, और थर्ड नंबर पे वो एम्बुलेंस थी जो अभी आपने पीछे देखी। तो अभी मैं आपको पूरा दिखाता हूँ पंप। तो ये है, पहले आपने देखा होगा कि ये काफ़ी ज़्यादा इस इसकी फर्श भी टूटी हुई थी और जो ऑफिस ऑफिस था उसका भी लुक काफ़ी बुरा सा था, लेकिन अब जिसने भी मैनेजमेंट किया है काफ़ी अच्छा कर दिया है पूरा, मतलब एकदम प्रीमियम लुक हो गया है। ऑफिस भी काफ़ी अच्छी लग रही है और पूरा ही चेंज हो गया है।
तो देखने में अच्छा लग रहा है। बाकी ये भी सारा कुछ चेंज हो गया है और बस यही है, मैं तो यही उम्मीद करूँगा कि यहाँ पे CNG की शॉर्टेज ना हो, जो कई जगह पे फेस करनी पड़ती है। और बाकी तो सही है, प्रेशर भी सही बना रहा है, क्योंकि लोग ज़्यादा देर तक वेट करेंगे और उसके बाद में उन्हें प्रेशर ना मिला, उनके में CNG फिल ना हो पाई, तो <laughs> काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आती है। तो बस यही रहेगा कि हाँ प्रेशर अच्छा रहे और बाकी ठीक है, <laughs> टाइम से CNG आती रहे। तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye. हाँ सब्सक्राइब कर लेना, है ना, सब्सक्राइब कर लेना। Bye bye.